जब से बॉलीवुड कमर्शियलाइज हुआ है और जब से बॉलीवुड ने कहानी से ज़्यादा पैसों पर ध्यान देना शुरू किया है, तब से कैरेक्टर एक्टर्स की वैल्यू कम और स्टार्स के चेहरे की वैल्यू ज़्यादा हो गई है। और तो और सारा पैसा जो है वो स्टार्स पर बरसाया जाने लगा और तारीफ भी इसीलिए स्टार्स की ही की गई। और यही वो टाइम था जब कैरेक्टर एक्टर्स को भारी तरह से इग्नोर किया जाने लगा। इसकी शुरुआत लेट नाइन्टीज़ में हो चुकी थी। आज के इस एपिसोड में हम ऐसे ही एक कैरेक्टर एक्टर की बात करेंगे जो Industry में सालों से काम कर रहे हैं। बड़ी बड़ी फिल्मों में बड़े बड़े एक्टर्स के साथ इन्होंने काम किया है, लेकिन काम के लिए ना Industry से क्रेडिट मिला और ना ही प्रोड्यूसर्स से पैसा मिला। बात करेंगे Love Ke Liye Kuch Bhi Karega का आज कपूर। Welcome film में मजनू भाई के गुंडे के रूप में नजर आने वाले actor, writer, director Snehal Dabi के बारे में। Snehal Dabi की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। Snehal Dabi के लिए कहा जाता है कि वैसे तो मुंबई से बिलोंग करते हैं, अपब्रिंगिंग मुंबई से ही हुई है, लेकिन उनके फैमिली का जो ओरिजिन है वो आंध्र प्रदेश से है। स्कूलिंग कंप्लीट करने के बाद सीबीडी बेलापुर से Snehal Dabi इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग कर रहे थे, लेकिन तभी फैमिली की जिम्मेदारी उनके ऊपर आ गई और फाइनेंशियल क्राइसिस आ गई। यही कारण है कि इंजीनियरिंग छोड़कर अब पैसा कमाना उनकी ज़रूरत बन चुका था। कॉलेज के दौरान ही उन्हें थिएटर और एक्टिंग में इंटरेस्ट आने लगा, लेकिन फिल्म Industry में इतना इजीली काम मिलता नहीं है। यही कारण है कि फिल्मों में काम पाने के लिए Snehal Dabi ने पहले Industry में और जॉब्स किए और इसी दौरान Snehal Dabi को मिला उनका पहला रोल, जो कि संजय दत्त की फिल्म महानता में था। इस फिल्म में उनका रोल बहुत छोटा था, संजय दत्त के दोस्त का रोल उन्होंने किया था। इसके बाद ईयर 98 में Snehal Dabi को पहचान मिली जब वो नजर आए फिल्म Satya में। इस फिल्म में उन्होंने गुंडे का किरदार निभाया था। चंदर कृष्णकांत का ये रोल था और चाहे इस फिल्म में उनका रोल छोटा था, लेकिन इस रोल ने उन्हें पहचान दिला दी। फिल्म Satya ही सुपरहिट रही। इस फिल्म ने कई सारे एक्टर्स को Industry में खड़ा कर दिया और उसी में से एक थे Snehal Dabi भी। अब Snehal Dabi Industry में नोटिस होने लगे और अब Snehal Dabi को रेगुलर बेसिस पर Industry में काम मिलना शुरू हो गया। कैरेक्टर एक्टर का ही, जिसके फिल्म में दो चार scene होते हैं, दो चार डायलॉग होते हैं, कुछ comedy होती है या फिर कुछ मार पिटाई के scene होते हैं, इसमें इनका इस्तेमाल किया जाने लगा। मस्ती में ऑटो रिक्शा ड्राइवर के रूप में नजर आए तो फिल्म hera pheri में बस स्टॉप वाले scene पर वो नजर आए, लेकिन इनके scene काफी मजाकिया होते थे और scene देखने वाले होते थे। Snehal Dabi को चाहे फिल्मों में कम स्पेस मिला, लेकिन उस छोटे से स्पेस में उन्होंने अपनी बड़ी छाप छोड़ी है, ये कहना गलत नहीं होगा। फिर आई फिल्म Love Ke Liye Kuch Bhi Karega. ये फिल्म मल्टी स्टार कास्ट वाली फिल्म थी और इस फिल्म में कैरेक्टर्स भी बहुत जबरदस्त लिए थे और इसी फिल्म में आज कपूर का किरदार निभाया था Snehal Dabi ने और आज कपूर बनकर Snehal Dabi ने जो इस फिल्म में लंबी लंबी फेंकी है वो इस फिल्म को और ज़्यादा comedy बनाती है और उनका रोल इस फिल्म में बहुत हंसाता है। Pyare Mohan, Ek Chalis Ki Last Local में हबीबा का रोल और उसके बाद आई फिल्म Welcome. ये फिल्म तो अपने आप में ब्लॉकबस्टर फिल्म थी और इस फिल्म के हर एक किरदार को बेहतरीन तरीके से लिखा गया। इस फिल्म में भी snehal dabi उदय और मजनू के गुंडों के रूप में काम करते हैं। इनफैक्ट इस फिल्म में उनके कुछ सीन्स तो बड़े दमदार हैं, जहां पर वो घुंघरू को समझाते हैं कि फैमिली में लोग तो तीन हैं लेकिन छह कैसे किया जाएगा उनको। साथ ही वो टाइम टाइम पर फिल्म में उदय और मजनू का बखान करते नजर आते हैं कैसे भाई की बर्थडे में फुग्गे कम फुलाए तो अब पूरे साल इसे फुग्गे फुलाने हैं। ये कुछ सीन्स थे उनके इस फिल्म से जो बेहद शानदार रहे। जहां snehal dabi की ये फिल्म बहुत अच्छी रही, वहीं इस फिल्म से उनकी एक बहुत बुरी मेमोरी रही, वो ये कि इस फिल्म में छोटे scene के लिए भी जी तोड़ मेहनत करने के बावजूद उन्हें अपना मेहनताना नहीं मिला। ये खुलासा snehal dabi ने फिल्म की रिलीज के 14 साल बाद किया। मीडिया इंटरेक्शन के दौरान कहा कि फिरोज नाडियाडवाला जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे, उन्होंने मेरा पैसा तक नहीं दिया। यही कारण है कि फिरोज नाडियाडवाला मुझे किसी भी फिल्म में बुलाएंगे तो मैं उनकी किसी भी फिल्म में काम नहीं करूंगा, क्योंकि वैसे ही हम लोगों को एक लिमिटेड पैसा मिलता है और उसमें भी प्रोड्यूसर्स हमारा पैसा खा जाते हैं। प्रोड्यूसर्स की हिम्मत नहीं होती कि वो किसी बड़े स्टार का पैसा खा जाए, लेकिन कैरेक्टर एक्टर्स के साथ हमेशा यही होता है, ना फिल्मों में क्रेडिट के रूप में जस्टिस मिलता है और ना ही पैसे पूरे मिलते हैं। snehal dabi के साथ जब ये धोखा हुआ तो उन्होंने अपने आप को इस कैरेक्टर एक्टर के लेवल से आगे बढ़ाने की कोशिश की। इसी दौरान कहा जाता है कि लंदन से वो स्क्रीन राइटिंग और डायरेक्शन का कोर्स करके आए और उसके बाद उन्होंने कहानियां लिखना शुरू कर दिया और जब वो इस राइटिंग जॉब में बिजी हो गए तो वो फिल्मों में कम ही नजर आने लगे। इसी दौरान एक फिल्म आई Darwaza Bandh Rakho और इस फिल्म के डायलॉग snehal dabi ने ही लिखे। snehal dabi ने अपने रीसेंट interview में बताया कि अभी वो और भी कहानियां लिख रहे हैं और वो आगे जाकर राइटिंग और डायरेक्शन में ही आना चाहते हैं। जहां तक बात है फिल्मों की तो उनका कहना है कि सिर्फ Welcome के मामले में ही उनके साथ ऐसा नहीं हुआ, बल्कि आगे चलकर एक और फिल्म संजय दत्त के साथ वो बना रहे थे, अष्टविनायक की ये फिल्म थी। 80% फिल्म की शूटिंग हो चुकी थी, लेकिन बीच में ही प्रोडक्शन वालों ने इस फिल्म को बंद कर दिया और इस फिल्म के लिए भी snehal dabi को कुछ नहीं मिला। Snehal Dabi award winning film a Wednesday में भी नजर आए। इलेक्ट्रिक बाबा का किरदार उन्होंने इस फिल्म में निभाया था और ये भी एक आउटस्टैंडिंग किरदार था। snehal dabi ने चाहे अपने करियर में छोटे रोल्स किए हो, लेकिन सारे रोल्स आउटस्टैंडिंग थे। यही कारण है कि ये वर्ड आउटस्टैंडिंग उनके लिए बिल्कुल सही सूट होता है। और तो और snehal dabi को ये वर्ड इतना पसंद है कि उन्होंने अपने प्रोडक्शन हाउस का नाम भी आउटस्टैंडिंग प्रोडक्शंस ही रखा और इसके तहत उन्होंने एक फिल्म भी बनाई। इस फिल्म का नाम था उतावले बावले। snehal dabi आज Industry में काम तो करना चाहते हैं, लेकिन ये Industry अब वैसी कहानियां ही नहीं लिखता है जहां पर इस तरह के कैरेक्टर्स की ज़रूरत हो। अब चीज़ें ज़्यादा रियलिस्टिक हो गई है। साथ ही रियल इंसिडेंट पर कहानियां इतनी बनने लगी है कि इस तरह के कॉमिक कैरेक्टर या इमेजिनरी कैरेक्टर्स अब लिखे नहीं जाते। यही कारण है कि इन जैसे एक्टर्स को जिन्होंने इतने साल Industry में काम किया, उनके लिए अब यहाँ कोई काम ही नहीं है। जहाँ Industry कैरेक्टर एक्टर्स की पहचान के लिए कुछ नहीं करती है, ना ही कोई बायो डेटा है कि ये कैरेक्टर एक्टर है और इसने इतने साल Industry में काम किया है, वहीं क्रेडिट तो क्या, इन एक्टर्स को अपना कैश भी पूरी तरह से नहीं मिला। यही कारण है कि Bollywood Thikana के ज़रिए हम इन एक्टर्स को वो ड्यू क्रेडिट दिलवाने की कोशिश करते हैं, उनकी कहानी आप तक पहुंचाकर। और हमें उम्मीद है कि आप भी इन्हें अपना ड्यू क्रेडिट दिलवाएंगे इनकी कहानी को देखकर, इनकी कहानी को पसंद करके। Snehal Dabi की कहानी आपको कैसी लगी, साथ ही उनका कौन सा किरदार आपको बहुत पसंद आया, कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। और बॉलीवुड के किस कैरेक्टर एक्टर के बारे में आप जानना चाहते हैं, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर लिखें, हम उन पर कहानी आपके लिए ज़रूर लेकर आएंगे। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे एक और कहानी के साथ। तब तक के लिए लाइक करें हमारा Facebook page Bollywood Thikana, follow करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.